बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम एक झटपट सी रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बहुत ही जल्दी बन जाने वाले स्नैक्स आज हम रेडी करेंगे और वो भी एक डिफरेंट स्टाइल में। ये नमक पारे की एक किस्म ही समझ रहे हैं, लेकिन इसको हमने मल्टी लेयर्ड यानी कि बहुत ज़्यादा लेयर्स के साथ रेडी किया है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान सा तरीका है, लेकिन बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़े के ये स्नैक्स बने हैं। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए बस देख लेते हैं कि हमने ये मज़ेदार से और बहुत ही ज़्यादा लेयर्स वाले स्नैक्स कैसे रेडी किए। दो कप मैदा ले लिया है, इसको छान लेना है। छानना बहुत ज़रूरी है ताकि इसके एक्स्ट्रा लम्स भी साइड पे हो जाएँ और इसके अंदर थोड़ी सी एरिएशन आ जाए। हाफ़ टी स्पून के करीब नमक शामिल कर देंगे। हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा शामिल कर देंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। हाफ़ टी स्पून ही इसके अंदर कलौंजी शामिल करेंगे और चार टेबल स्पून हम भर के शामिल कर देंगे देसी घी के। अगर देसी घी नहीं है तो आप डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं और अगर दोनों तरह के घी आप यूज़ नहीं करना चाहते तो इसकी जगह पे कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। तो चलिए बस अब इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं अच्छे तरीके से, ताकि ये सारे दाने अलग अलग से हो जाएं और ये अच्छे तरीके से कंबाइन हो जाए। जब हम इसकी मुट्ठी बंद करें ना तो ये मुट्ठी में बिल्कुल बंद हो जाएँ। इस तरह की मिक्सिंग करेंगे ना तो क्या होगा कि स्नैक्स बहुत ज़्यादा खस्ता बनेंगे, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। इसलिए भी बस ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमने पानी ले लेना है। एक कप मैंने पानी लिया है। कितना पानी हमने यूज़ किया है इंशाल्लाह आगे चल के मैं आपको बताऊंगी। पानी थोड़ा थोड़ा करके ही यूज़ करेंगे क्योंकि हमने एक हार्ड डो बनानी है। बिल्कुल उसी तरह ही डो रेडी करेंगे जैसे हम समोसे के लिए रेडी करते हैं, इसलिए पानी थोड़ा थोड़ा ही यूज़ करेंगे क्योंकि पानी एकदम से ज़्यादा डाल दिया ना तो डो नरम हो जाएगी। थोड़ा थोड़ा सा पानी यूज़ करते हुए हमने डो रेडी कर ली और इसको थोड़ा सा गूंद लेते हैं एक से दो मिनट के लिए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आटा गूंद लेते हैं। तो बस बस ये डो रेडी हो चुकी है और आप इसकी हार्डनेस भी चेक कर सकते हैं कितनी हार्ड है ये। इसके अंदर फिंगर डालेंगे तो ये देखें ये डो वापस को अपनी जगह पे आ रही है। तो बस इतना ही हमें इसको हार्ड रखना है। यहाँ पे तकरीबन वन बाई फोर्थ कप पानी बच गया है, यानी कि पूरा एक कप पानी का इस्तेमाल नहीं हुआ। इसको कवर करके तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए रख देते हैं रेस्ट पे, ताकि ये थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए और स्मूथ हो जाए। तो चलिए वक्त तकरीबन 20 मिनट गुजर चुके हैं। डो हमारी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी है। थोड़ा सा इसको और मसल लेते हैं ताकि ये स्मूथ हो जाए। और अब हम इसकी पार्टीशन कर लेते हैं, यानी कि इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। एक पेड़ा ले लेंगे, इसको थोड़ा सा राउंड शेप देंगे और बाकी जो दो पेड़े हैं ना इसको कवर करके रख देंगे ताकि ये ऊपर से सूख ना जाए।
तो चलिए बस एक पेड़ा हम रेडी करने लगे हैं। इसको थोड़ा सा हाथों की मदद से प्रेस कर लेते हैं, यानी कि फैला लेते हैं। इसको रख देते हैं कटिंग बोर्ड के ऊपर और इसके ऊपर थोड़ा सा खुश्क मैदा यानी कि खुश्क आटा स्प्रेड कर देते हैं। अब हम इसको रोल करेंगे। कितना रोल करना है इसकी थिकनेस मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो यहाँ पे बस हमने सारी ही शीट को रोल कर लिया है और इसकी थिकनेस भी आप देख सकते हैं। तो देखिए बस इस तरह की ये शीट रेडी हो जानी चाहिए, तकरीबन हाफ़ इंच के करीब इसकी थिकनेस है। तो अब हमने इसके ऊपर थोड़ा सा घी स्प्रेड कर देना है। हाथों की मदद से स्प्रेड कर लें या आप ब्रश ले लें, हाथों से स्प्रेड करेंगे तो सारी शीट पे अच्छे तरीके से घी आ जाएगा। और इसके ऊपर मैदा डस्ट कर देते हैं। जो हमने घी स्प्रेड किया है और मैदा डस्ट किया है, इससे क्या होगा कि लेयर्स ज़्यादा सारी बन जाएंगी। मैदा भी हमने हाथों की मदद से अच्छे तरीके से फैला लेना है सारी शीट के ऊपर। तो चलिए बस इस तरह शीट हमने रेडी कर ली है। इसके ऊपर घी और मैदा अच्छे तरीके से लगा लिया है। बस अब हमने बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि इसको रोल कर लेना है। थोड़ा बारीक बारीक रोल करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लेयर्स बन सकें। तो है ना बस कितना इंटरेस्टिंग, कितना मज़े का और कितना सिंपल सा। देखने में तो ऐसे लग रहा है कि पता नहीं कितनी मुश्किल से हमने ये लेयर्स बनाई हैं, लेकिन है देखने में कितना ज़्यादा सिंपल सा, आसान सा और इंटरेस्टिंग सा काम है ये। थोड़ी सी हमने लई बनाई थी, यानी कि मैदे के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के एक पेस्ट बना ली थी। इसको हमने किनारों पे लगा देना है ताकि ये किनारे इसके अच्छे तरीके से जुड़ जाएं और हमारी जो लेयर्स हैं ये आपस में बंधी रहें। तो चलिए बस ये रोल तो हमने रेडी कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग करने लगे हैं। एक इंच की कटिंग करेंगे, यानी कि एक एक इंच के फासले से हम इसको कट लगाते जाएंगे। सेंटर में अगर आप फिंगर रखेंगे तो बिल्कुल इक्वल से आपके ये स्नैक्स रेडी होंगे, ना छोटे ना बड़े। इस तरह आप सेंटर में फिंगर रखते जाएं और एक एक इंच के फासले से इसकी कटिंग करते जाएं। तो ये लीजिए बस कटिंग हमने कर ली है। जो बाकी रह गया है हिस्सा इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। और इस तरह हमारे ढेर सारे स्नैक्स रेडी हो गए हैं सिर्फ एक पेड़े से। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर आप दो कप मैदे से बनाएंगे स्नैक्स को कितने ढेर सारे रेडी हो जाएंगे। और इन स्नैक्स की एक ख़ास बात यह है कि आप एक महीना तक इनको स्टोर भी कर सकते हैं। जब दिल चाहे शाम की चाय के साथ इन स्नैक्स को निकालें और ख़ूब इंजॉय कीजिए। एक पीस हमने पकड़ा है, उसको फिंगर की मदद से हमने थोड़ा सा प्रेस किया है और उसको रोल कर दिया। इस तरह एक लंबी शेप में ये स्नैक्स बन जाएंगे। आप दोबारा देख लें, एक पीस पकड़ेंगे, इसको थोड़ा फिंगर की मदद से प्रेस करेंगे और अगर यहाँ पे ज़रूरत पेश आएगी थोड़ा सा आप मैदा भी लगा लीजिएगा ताकि रोल करना आसान हो जाए और इसको थोड़ा सा रोल कर लेंगे। तो व्यूअर्स इसी तरह हमने सारी ही शीट्स रेडी करके रख ली हैं। अब वक्त आया है इनको फ्राई करने का। फ्राई करने के लिए हमने चूल्हे के ऊपर रख दिया है ऑयल। एक हम इसके अंदर शीट डाल के चेक कर लेते हैं कि ऑयल किस हद तक गर्म है।
यहाँ पे बस आप देख सकते हैं कि ऑयल इतना ही गर्म होना चाहिए। मीडियम हीट पे हमने ऑयल को गर्म किया है और हीट हमने मीडियम ही रखनी है, यानी कि फ्लेम हमने मीडियम टू लो रखना है और उस पर हमने इसको क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। तो चलिए बस इसी तरह हम बाकी स्नैक्स भी इसके अंदर शामिल कर देते हैं और इनको भी फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल स्प्रेड कर देंगे और इसको थोड़ा सा प्रेस करते हुए ताकि इसकी लेयर्स बन सकें। इनको फ्राई करेंगे क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक इनको फ्राई करेंगे। इंशाल्लाह चार से पाँच मिनट में ही इसके ऊपर एक अच्छा सा कलर भी आ जाएगा और ये क्रिस्पी भी हो जाएंगे। तो बस रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये लीजिए बस तीन स्नैक हमने और रेडी कर लिए। बिल्कुल इसी तरह हम बाकी स्नैक्स भी रेडी करके रख लेते हैं। सेम प्रोसेस को रिपीट करना है और इस तरह मज़ेदार से क्रिस्पी से और गोल्डन से स्नैक्स बहुत ही जल्दी से रेडी कर लेने हैं। तो ये लीजिए बस मज़ेदार से बहुत ही ज़्यादा लेयर्स वाले स्नैक्स हमने रेडी कर लिए हैं। कितनी जल्दी रेडी किए हैं आपको अंदाज़ा भी नहीं, और कितनी ज़्यादा लेयर्स हैं और कितने ये क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। मैं आपको आगे चल के दिखाती हूँ, इसको तोड़ के दिखाऊंगी और ऑयल भी आप देख सकते हैं कि ऑयल भी इसके ऊपर बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है। तो ये देखिए बस बहुत ज़्यादा लेयर्स वाले बहुत ही जल्दी बन जाने वाले टी टाइम स्नैक्स हो चुके हैं रेडी। इसको बनाए शाम की चाय के साथ, मेहमान आ जाएं तो फ़ौरन से ही बन जाएंगे, बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है ये। जल्दी से जाइए, बनाइए और ख़ूब इंजॉय कीजिए। और क्रिस्पीनेस तो आप इसकी चेक कर ही रहे होंगे कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और हर लेयर्स अंदर तक कितने अच्छे तरीके से क्रिस्पी और गोल्डन हो चुकी है। तो इंशाअल्लाह बस आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। तो चलिए व्यूअर्स इजाज़त दीजिए, फिर हाज़िर होंगी इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।